नमस्कार देव फुमी सबचान में स्वागे थे आपका मैं हूँ आपके साथ प्रियांका मिश्रा बिल्टिन की करेंगे शुरुवात उत्रखंड से बड़ी खबर सामने आ रहे हैं उत्रखंड पुलिस से जुड़ी बड़ी खबर आईजी गड़वाल के पत पर भी सेवाएं दी आपको बता दें कि जिस वक्त जमु कश्मीर में धारा 370 हटाई गई अभिनव कुमार के हाथ में कमान थी तो इस वक्ति हैं जानकारी नई प्रभारी होंगे डी जी पी अभिनव कुमार 30 नवंबर को रेटायर हो रहे हैं डी जी पी अशोक कुमार और इसी खबर पर हमारे साथ उत्रखंड से स्टेट हैट अवनीश प्रेमी फोन लाइन पर जोड़ चुकिए जी अवनीश जी इस तरे से उत्रखंड में डी जी पी का कारेकाल खत्म होने वाला है और नए प्रभारी के रूफ में डी जी पी आविनव कुमार की तैनाती हो होने वाली है क्या कुछ ताज़ अब्रेट है? बड़े जुले जाते हैं जहां पर वो SSP रहे चुके हैं और इस समय प्रभारी का चार्ज उनको दिया जा रहा है खास बात यह है क्या माना जा रहा है कि नए प्रभारी होने के नाते कारे प्रडाली में बदलाफ देखने को मिलेगा? लेकि निची तोर पर पुलिसिंग में चेंजिंग भी खाई देगा जैसा कि मैं लगातार कह रहा हूं पुलिसिंग का माश्टर उनको कहा जाता है और सिपाई से लेकर जिले को चलाने में कप्तान कर्स तक की जो भूनिका होती है उसको अभीनों कुमार बहुत अच्छी त अच्छी तो अब जब जानकारी निकल कर सामने आचो की है किस दिन कारेभार समाल सकते हैं हांड ओवर ले सकते हैं अब कल ने जो पुराने डीजी पी है वो रिटार होंगे तो सम्हावना ये कि कल ही जो है अभीना कुमार्ट परभारी डीजी का प्रभार ग्रेंड कर लें अब इनफ कुमार जानकारी है हमारे साथ अब नीश प्रेमी जी स्टेट के हैड उत्रा खंड से जुड़े हुए थे जानकारी दे रहे थे उनका साफ तर पर कहना है कि तेस तर्रार आई पेस अधिकारी हैं और कारे पुराली में भी बदलाफ देखने को मिलेगा साफ तर पर आपको बता दें कि कल डीजी पी अशोक कुमार रिटायर होने वाले हैं तीस नवम मरकुन का कारेकाल है और ऐसे विमाना ज़ा रहा है कि कल हैंड ओवर के साथ नए प्रभारी का कारेकाल समाद सकते हैं और इसके बा Теперьद बात करेंगे अगली खबर की मुख्यम्त्री आवास में आज मनायी जारी है इगास सिलक यारा रेस्व के चलतें सीम ने नहीं मनाया था इगास कतियोहार रेस्व सफल होने के बाद सीम मना रहे हैं इगास दिवाली के 11 दिन के बाद मनाया जाता है इगास कतेवार सियम आवास पर मनाया जा रहा है इगास पर्फ सियम आवास पर मनाया जा रहा है इगास पर्फ टेनल हाथ से के कारण सियम ने नहीं मनाया था पर्फ मजदूरों की रेस्क्यू के बाद मनाया ज़ा रहा है पर्फ मजदूरों की सफलता सियम आवास में उत्सफ तो रेस्क्यू सफल होने के बाद सियम मना रहे हैं एगास पर्फ और ये तैयारी आप सियम आवास में देख पा रहे हैं वीवाली के 11 दिन बाद मनाया जो आता है इगास का पर्फ और इसे कबर पर देरदू से हमारे साथ समधता अब है कैतुरा लाइफ जूर चुके हैं जी अब है कि मुख्यमंत्री आज अगास का पर्फ मनाया सब्सक्राइफ जी लोग थेंती हें? लेकिन अब ये कह सकते हैं कि जब 17 दिनों के बाद वो रेश को अभियान सपल हुआ तो आज मुक्रणटी पुक्तर सिंग्धामी इस इगाज के इस लोग पर यहां पर मनानाय काम करें जिसे दिवाली के रूप में यहां पर समझा जाता है देखने को मिलेगें तब ही घड़माने लोगों का आने का यहां पर पहुंच चुक है जो साथ कितिक जो कलाकार होते हैं वो यहां पर पहुंच चुक है और अब इंतिजार इस बात का है कि जो मुक्रणटी पुस्का सिंग्धामी ने कहा था के जो सिल्काराइद तरनल से बाहार जो सुमिक निकाले गए तरश्टू करके उनके जो परीजन है उनके साथ इस पषण कुमानाने का यहां पर काम करेंगे और लगातार मुकर्णती पुस्का सिंग्धामी ने कल भी एकातार आज जब इंडिया राइस नंसे बाचिस की थी तो उन्होंने कहा था कि उनके लिए दिवाली सब ही है जब इस आपदा का सफल रिजर्ट उनके सामना आते के एनि रेस्टो अभियान सफल होते के वो कल सतर दिनों के बाद पफल हुआ है तो आप जाकर उस विपावली को मनाने का का में इनि इजास को मनाने का का मुट्रंती पिस्का सिंग्धामी यहां पर करें और उनके आबाद पर यह कारिक्दम का इजन हो रहा है जिस तरह से अपने तस्वीरें दिखाईयों जानकारी भी दे पर उस लगारी कारिक्रम और क्या क्या होंगे और क्या विशिश किया जाता है। उसका समाचा ठीक, यह कैसे हैं कि गड़वाल तक आंदे आते हैं, उसको समय यहां पर लग गया, 11 दिन का समय बीटा रोग, जब 11 दिन के बाद वो समाचार यहां प्राप था तो लोगों ने उस पर भी हां पर कुछया मनाने का काम किया था, उसे एकार 11 के पर करलूग में हम मनाते हैं, जी अबेस के अलावा जुस तरह से मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धामी अपने जीवन की एक महत्वपूर जंग जीत कर आ रहे हैं, मुख्यमंत्री आवास पर, तो क्या कुछ खास तैयार हैं, मुख्यमंत्री के लिए की गई हैं? जी अब जी तरह से मुख्यमंत्री के लिए की अब जी तरह से मुख्यमंत्री आवास तो किस प्रकार से यहां पर सजाने का काम क्या गया है? जी तरह से मुख्यमंत्री था! जे बिल्कुल अब है तो इस तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया तो लगातार हमारे साथ समाधता अब है क्यातुरा जुड़े हुए थे तस्वीरे दिखा रहे थे और मुख्यमंत्री के स्वागत की विशेश तैयारिया भी इस एगास पर्व के मौके तार्याले बनाकर ऑपरेशन पर पल-पल की निग्रानी की और कोशिशों से लेकर जरूरतों तक में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी उसके बाद उनकी लीडर्शिप के साथ ही रणितिक शमता और बहतर सामंजस से चर्चा का विशेश बना हुआ है उत्तरकाशी के सिल्क्यारा में सुरंग हास्से में श्रमिकों को 17 दिन के बाद साकुशल निकलवा देने के बाद मुख्य मंत्री पुशकर सिंग धामी एक बार फिर से कुश्प बन कर उभरे हैं इस अभ्यान में उनकी सूजबूज केंदर से बहतर तानमेल अरिकारियों से लगातार संपर्क ने ये साबित कर दिया कि धामी कुशल रादनेता के साथ बहतर रणितिकार भी हैं जो जानते हैं कि बड़ी से बड़ी चुनोती से कैसे पार पाया जा सकता है इस हाथ से का पता चलते ही मुख्य मंत्री अपनी अरिकारियों की मीटिंग बुलाते थे और ततकाल रेस्क्यू के निर्देश देते थे मुख्य मंत्री धामी पीमो से लेकर तमाम मंत्रालों के साथ पूरे संपर्क में थे चुनावों में व्यस्ता के बावजूद प्रधान मंत्री मोधी इस घटना को गंभीरता से ले रहे थे और पीमो को इस घटना को टॉप मोस प्रियोटी पर लेने को कहा गया था मुख्य मंत्री धामी मौके पर पहुँच कर परिस्तितियों का खुद जायजा लेते, थोड़ा चिंति दिखते, मगर उन्हें अभास था कि मौके पर हौफला अब्दाई और पहतर कॉडिनेशन की जरूरत सबसे ज़ादा है, उत्तरकाशी से दहरादून, लोटे-लोटे मु कि दहरादून से ही राहत कारे को मौनीटरिंग किया जा सकता है, मगर संघर्षों से तपे और कटनाईयों से पार पाकर सीएम बने, धामी ने अपने फैसले पर अडिग रहना ही वहतर समझा, धामी पहले ऐसे मुख्य मंत्री हैं, जिनों ने हाथसे वाली जगा के पास ही अपना सीएम कार्याले बना लिया और वही से ही पूरी मौनीटरिंग की और पूरे उत्राखंड का काम भी संभाला, वही इस बीच रैस्क्यू ओपरेशन में बड़े उतार चड़ावाए, कई बार राष्टिय अंतराष्टिय एक्सपर्स की जरूरत महसूस हुई, प्रध क्यू ओपरेशन जल्द पूरा हो जाएगा, मगर उम्मीदों की रहा बनती, मशीन फेल हो जाती थी, लेकिन एक सच्चे लीडर की तरहा होसला बढ़ाते मुख्यमंत्री धामी ने टीम से कहा कि हमें डटा रहना है और सफल ही होना है, हाथ से के 17 दिन बीत रहे थे, मगर व इंतजार नहीं, सभी 41 श्रमिक देखते ही देखते बाहर निकलाए, एक एक श्रमिक के टनल से बाहर निकलने पर खुद मुख्यमंत्री ने पूरी आत्मिताते साथ उन्हें गले लगाया, उनका स्वागत किया, मुख्यमंत्री ने अंधेरी सुरंग से निकाले गए, इन श यानि इस पूरे अभ्यान में धामी एक बार फिर से पुश्प बन कर उभरे हैं साथ ही धामी ने ये भी सावित कर दिया कि कुशल राजनेता के साथ वो एक पहतर सम्वेदनशील टीम लीडर बन कर उभरे हैं वैसे तो मुख्यमंत्री पुश्प सिंग धामी की छवी एक कुशल राजनेता के तौर पर है लेकिन जिस तरह सिलक्यारा में वो गराउंड जीरो पर उत्रे और खुद रेस्कू की कमान सभाली इसके साथ साथ वो केंदर से भी लगातार संपर करते रहे और जो मजदूर फसे हुए थे उनके परिवार जनोगते भी बातचीत कर उनको धाड़स बनाते रहे ऐसे में मुख्य मंतरी की छवी एक कुछल और साथ की पून के साथ साथ सम्मेंदर्शीन नेता के तौर पर भी उभरी है उत्तर काशी से अब एक एंटूरा के साथ अवनीश प्रेमी इंडिया वोईज बहरादू क्योंके सफल होने के बाद भी पूरे देश में खुशी की लहर है जनता भी खुश है और सीम धामी की तारीफ करती नहीं ठक रही है जब यहां यह बार मलतूर लोग बाद देखे हमको बड़ी खुशी हुई है हमारे परदान मंत्री और मुख्य मंत्री मोदाई ने जो यहां पर कारी किया है उसके लिए हम बहुत फरारी है और आगे भोश्ते में ऐसी ऐसे कारी के लिए हमेशा उलिका बहुत से उजल करें यह तो एक बहुत बड़ा सरानिया कारिया हुआ है और यह केदर सरकार और राजय सरकार के लिए एक चैलेंजिंग भी था टास्क था है ना जिसे कि बहुत सफलता पूरों कि इनों ने इसको पूरा किया है बसरते कि इसमें दिन बहुत जादा लगे है ना दिन जादा लग इसमें से उतना उतनों परिश्रम भी किया, उतनी चीजें वहाँ जहली भी उसके बाद भी उन्होंने अपना होसला कर भोया नहीं, तो पूरी टीम और पूरे मज़़ूरों और इमिलियर्स को सबसे तले बढ़ाईया तरकाशी टेनल से बचाएगा 41 मज़़ूर जिने इलाज के लिए रिशिकेश एम्स ले जाये गिया है, जहां एम्स रिशिकेश की कारेकारी निदेशक और CEO प्रोफेसर मीनू सिंग का बयान सामने आया है, उन्होंने कहा है कि मज़़ूर एकदम ठीक है, मैं उन्हें मरीज भ और बाकी सब कुछ ठीक ठाक है. कि अज़ रिशिकेश के लुन यज़ परेकीश निदेशन के लिए रिरतार से विचेश के लिए एक नन्हें हैं रिए प्रावралगा बाकी के लिएखने हैं, जहां आया है, विएम्स प्राव अरुकेश का ठेस्तिक गुछ भेला है, जहां बहूतुए के लिए एक स्थेशि in close touch with them like department of medicine trauma surgery psychiatry so all these and emergency medicine so plus all the basic sciences they are all all in touch all in loop and silkyara tunnel me chal raha rescue abhiyan safal ho gaya hai rescue abhiyan ke safal honne par mukhi mantri pushkar singh dhami se khas vatshweet ki hamaare sabhadata abhay kathura ne ka rescue abhiyan safal ho chuka hai setra dyn tuk chalese rescue abhiyan me sabhi sramik bhaiji joe ectalish tunnel ke bhi trafo se te wo sarkustar bahan nikala ayin aur iska pura se raja sarkar kain sarkar ko jata hai joh lagata raha mocha safal te hamaare saath bachit ka nneke liye mukhaantri pushkar singh dhami ji unse bachit ka nneke sir lagata suru ke dhin se hi aapne mocha safala hoa ta kain sarkar raja ke bieche me bhetar saman wera tha aur usi ka pernaam tha ki aar je rescue abhiyan safal raa kis trikmen dekhen saari sarko rao ta ki ye joh rescue abhiyan tha hoa bhut kathin tha bhut chunoti pun tha, mein sabse pahle toh baba bauknaat ji ka, unko naman karta hoon ki unki kirpa se, ya abhiyan pura ho paaya, is abhiyan mein lagay huwe, ek-eek mazdoor bhai ko, ek-eek bhaar se aayi huwe bishishishaggiyo ko, bharas sarkar ke sabhi adhikariyo ka, PMO ka, raja sarkar ke loo ka, aur jitne bhi bishishishaggi bheegyani kis me lagay thai, aay ka, haemare sabi jinn prateniydiyo ka, sab ka, mein dil se dharniwaad karta hoon ki, eek kathin abhiyan ko, sab logon ne, aa, pariniti tuk pahunchanne ka kama kiya hai, aur, sab se jyada, mein dharniwaad karna chata hoon, humare abhiyat, humare dhese ke pradhan munteri, ji ka, ki unhoon ne, pure abhiyan mein, kubhi bhi, humare sab ki, humare sab ki humet ko, kum ni honne diya, aur, prateek dhin, jis prakar se, unhoon ne, monitoring ki, yye kubhi ho nai sakta ki, dhese ke pradhan munteri, itne 4-5 raajiyo ka, chunao, chal raha ho, pure aisa dhin nai raha, jis dhin, huo, bari ki se, is abhiyan ki, jan kari na lieta ho, unka phone aate hi, humare bhi, honosla bharata tha, aur, chunoti bhi, samane, dhikhaayi dhe ti thi, ki, nai, pradhan munteri ji, humare etni, chinta kar raha hai, aghiyoak ki, jis se, chinta kar raha, jis se, maata, pita, aapne, bachyong ki, chinta kar raha, us, prakar se, unhoon ne, sabi, humare sarmik, bahayi ho ki, chinta kari, aur, jo bhi, yaha par, machinery, chahiye, jitne, technology, chahiye, wo, sari ki, sari, humko, club dhu paai, dhese, dunia ki, sabse, ah, achi, techni ki, yaha par aai, uske karen se, hi, ye, sambah ho paaya, arani pradhan. और इसके बाद बात करेंगे अगली खबर की खबर टहीरी से है, जो टेनल में 41 रमिकों के सकुषल बाहर आने पर नई टहीरी शेहर के लोगों ने नई टहीरी के नव दुरगा मंदिर में मातरानी और अस्थानी देवी देना चाहूंगा कि उतराखंड देव भूमी है और यहां देवस्तान है यहां पर अपने देवी देवताओं की असिम किर्पा यहां के लोगों पर रहती है और यहां जहां हमारे उसल बैगयनिकों ने शर्मिकों ने और तमाम कारज़ाइस संस्ताओं ने उनको बचाने में अपना कारे किया वहीं देवी देवताओं का भी इसमें बहुत बड़ा आश्रिवाद इनके उपर रहा है जो सबी को सकुसल बाहर निकलने में मदद की है तरकासी सिलिके अरे टरनल में जो फशेचा 41 मजदू फशेच है उनकी सकुसल बाहर निकलने में हम सभी महला मोर्चा ने यहां पे अगली खबर टीरी से है जो आँ टीरी बांद परियोजना के अदिशासी निदेश शाक एल पी जोशी ने कहाए कि सिल्क्यारा टरनल को खोलने के लिए हैं जितनी भी एजेंसियां काम में लगी हुई है सबको बधाई देता हूं और भरत सरकार की सभी एजेंसियां जो काम कर रही है वह युनाइट्ट सरीके से कां कर रही है कि इसमें भारत सरकार म dependent के सलाकार स्वय M.S. उपरेशन को लीट कर रहे थे टनल से सभी मजदूरों को बाहर निकालने में जो सफलता हाथ लगी है इसमें उत्रखण के मुख्य मंतरी पुशकर सिंधामी और भारत के प्रधार मंतरी नरेंद्र मोदी और जितनी भी एजेंसी हैं जो यहां पर कारे कर रही हैं उन सभी को ब इसमें इसकी बहुत बड़ी सफलता के लिए मैं मुख्य मंतरी जाखन सरकार भारत के प्रतान मंतरी और जितने भी हमारे जो एजेंसीज हैं उनके प्रमुख जो वहां पर काम कर दे थे जितने हमारी टीम है थी वहां पर काम कर रही थी उन सब को बहुत-बहुत बढ़ाई बहुत बहुत शुब कामने देता हूं और बहुत बहुत का धन्यवाद देता हूं कि इतने अतक परिश्णम के बाद इतने सारी बहुत सारी टेक्नीक्स को अपनाने के बाद बहुत बड़ी संफलता इसमें पाई है आयम की है इसके लिए मैं उत्राखन की जनता को और वहां सब्सक्राइब और इन्हीं सब्सक्राइब के सच्छिव डॉक्टर पंकच कुमार पांडे आज हरेद्वार दौरे पर रहे जहां उन्होंने लोग निर्मार विभाग और नहीं की अधिकारियों के साथ बैठक में पंकच कुमार पांडे ने एनेच पर चल रहे कारियों में गती लाने और अधिकारियों को निर्देश दिये बैठक के बाद उन्होंने पत्रकारों को बताया कि एनेच के जितने भी कारे हरिद्वार में चल रहे हैं जिनमें दूधारी चौक का फ्लाइओवर फिर की समय पर पूरे कर लिए जाएंगे हलाकि हरिद्वार में बन रहे ही रिंग रोड के प्रथम चौरण के कारे को और अधिक समय लगनी की बात कहीं गई है जो अरिद्वार के जो मुख सड़के हैं जिस पर काम चल रहा है उसको देखने के लिए मैं आया हूं मैंने नेचियाई की टीम के साथ अभी बैठक की है और मैं स्वयम देखने जा रहा हूं जो हरिद्वार नजीवबाद जो हमारा सेक्षन है जिस पर हाईवे पर काम चल जो बीड़ा कर रहा है वो इसके अलावा भूपत वाला के पास में एक फ्लाइवर बन रहा है वो और ब्रेटकुल का एक हॉस्पिटल बन रहा हूं और जो और काम है इसके आसपा सड़कों के वो देखे जा रहे हैं जैसा आप जानते है मानिमिक मंत्री जी समय समय पर बोल किया जाए और पब्लिक को जो इनकन्वीनेंस है वो कम से कम की जाए खबर जमोली से जहां जोशी मट में आई दरार भूस खलन और आपदा के बाद एक बार फड़ से वैग्यानिकों का सर्वे शुरू हो गया है यूरोपीय देश नीदर लैंड की फोगरो कमपनी यहां ध और असी के साथ देव भूमी सबाचार में इतना ही खबरों कले बने रही है इंडिया वोइस के साथ नमस्कार